थर्ड पार्ट देखिए, थर्ड में है फिफ्टी टू। तो हमारे पास जो गिवन नंबर है वो कितना है? फिफ्टी टू, जिसमें ये वाली वैल्यू है किसकी? ए की, और जो ये है वो किसकी है? बी की। आपको थ्री कॉलम बनाने थे, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। पहले वाले में लिखना होता है ए का स्क्वायर, लास्ट वाले में लिखना होता है बी का स्क्वायर, और सेकंड वाले में ए और बी की मल्टीप्लाई किससे? टू से। सॉल्व कर लो, पहले हम ए का स्क्वायर निकालते हैं। ए की वैल्यू है फाइव और फाइव का करना है स्क्वायर, यानी कि फाइव मल्टीप्लाई फाइव कितना? ट्वेंटी फाइव। तो वो ट्वेंटी फाइव आप कहाँ लिख दो? यहाँ पर। फिर क्या करते हो आप? टू ए बी, तो टू मल्टीप्लाई ए कितना है? फाइव और बी कितना है? टू। तो हमने ये वाली वैल्यू यहाँ रख ली, मल्टीप्लाई करोगे तो टू फाइव ज़ टेन, टू ज़ ट्वेंटी, तो वो ट्वेंटी आप कहाँ उतार लो? यहाँ पर। इसके बाद बी का स्क्वायर और बी का वैल्यू कितना है? टू, तो टू का स्क्वायर यानी कि टू इंटू टू यानी कि फोर, वो फोर कहाँ उतार लोगे आप? यहाँ पर। ठीक है, इसके बाद आपको क्या करना है, आपको तो फिफ्टी टू का स्क्वायर निकालना था और आंसर आपका कैसे आएगा? देखो पहला वाला जो ये है ना, ये, ये आपका फोर ऐसे ही, अगले इसमें ट्वेंटी में ये वाला जीरो जो है वो ऐसे ही आ जाएगा और ये जो टू बचा है वो आ जाएगा इधर और ट्वेंटी फाइव में ऐड हो जाएगा, तो twenty five plus two twenty seven. तो आपका जो आंसर आया है वो ट्वेंटी सेवन जीरो फोर आया है।